अगर आप सेल्स से हैं और आपने कभी भी सेल्स में काम किया है तो आपने यह वर्ड जरूर सुनाओगा CRM क्लाइंट रिलेशन से मैनेजमेंट CRM एक टूल होता है जिसे हर सेल्स परसन यूज़ करता है और इसके साहरे वह अच्छे से अच्छे डील्स को क्लोज कर पाता है यह भी एक सॉफ्ट्रेर है इसे भी हम साइस के काटेग्री में रख सकते हैं पर आज मैं इसके यूज़िस के वरणे बात करना चाहता हूं कि क्यों है किसे भी सेल्स परसन की स्यारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप इसे जरू सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और अगर आपको मुझसे बात करनी है तो आप मेरे लिंट्डिन पर डिच आउट करें मुझे मेल कर सकते हैं उसका link मैंने description में दे दिया है तो आप मेरा calendar book करके मुझसे आराम से बात कर सकते हैं अब आपनी सोचो कि एक इनसान है जिसे बोल दिया हुए के लिए CRM आपका एक equipment होता है आपका एक seed होता है जिसमें आप सारे details रह पाते हैं सारे data analytics analyze कर सकते हैं सारे client के बार में आप जान सकते हैं और इस data को maintain करके आपके company का पता चल सकता है कि ROI क्या आ रहा है deals कितने close हो रहे हैं कौन सा client का potential कितना है और सारी के सारी चीज़े एक जगर आते हैं मैं पहले बता दू कि पहले क्या होता था तो पहले लोग paper पर डारी पर लिखा करते हैं कि मैं इस client से मिला उसकी यह requirement है इस तरीके से मैंने बात की यह चीज़ है और अब मुझे उसने एक वीक के बाद मिलने के लिए या call करने के लिए बोला है उसके बाद Excel से आया उस पर भी सेम चीज़ करने लगे पर क्या आपको लगता है कि आपका दिमाग इतना सेसे बहुत बरा साइकल होता है से लिए बहुत सरह से client है जिन मैंने दो-दो साल में close किया जब आप चे मैंने या साथ मैने बात मिलोगे आपको याद रहे है क्या क्या चीज़े बात हुए ती कुछ भी याद नहीं रहने वाला है इन सर्भी के लिए आपको एक solution मिलता है जिसे CRM कहते हैं Salesforce, Pipedrive, Joho, Frestex यह कुछ companies है जो CRM मना रही है बहुत अच्छे से CRM मना रहे है इसमें आप lead wise अपने client को देख सकते हैं lead कितनी generate हो रही है, lead से conversion कितना आ रहा है, कितना time लग रहा है, आपके इसमें reminders रहते हैं कि कब call करना है, कब नहीं करना है, notes रहते हैं और आपकी पूरी की-पूरी company organization एक sync में रहती है, सबको पत रहते हैं किस client के साथ क्या बात चल रहा है, क्या हो रहा है, किसी को किसी ज़ salesperson को इसे आना चाहिए, use कैसे करना है, मेरा फेवरेट जो CRM है, वो है pipe drive, मैं बहुत दिनों से pipe drive यूज कर रहा हूँ, मैं जिन company में जहां पर CRM नहीं होता है, अगर मैं join करता हूँ, तो उन्हें pipe drive जरूर बोलता हूँ कि pipe drive यूज करना चाहिए, CRM बहुत important है, जो salesperson या मुझे reminder रहते हैं, वो सारे task रहते हैं, और एक अलग सी खुसी होती है, जब मैं किसी भी software में deal को won करता हूँ, क्योंकि मुझे खुद पता चल रहा होता है, कि मैं कितने time में tenure में एक line पर दे रहा हूँ, उसका ROI क्या रहा है, कितना time लगता है, तो मैं अपनी strategy को भी change कर सक सकता हूँ, और मैं बाकी लोगों से पूछ सकता हूँ, क्या करूं, जिससे improve हो जाए, या मेरे बात जो आ रहा है, उनको मैं सिखा सकता हूँ, कि यह स्टेप्स थी जो मैंने करी थी, और ऐसे ही मैंने यह close किया था, अगर किसी को कोई change कर रहा है company, मेरी company से कोई employee बाहर जा जाएगा, so in a nutshell, CRM एक solution है, जो sales person को help करता है, अच्छे तरीके से deals close करने में, client onboard करने में, और servicing देने में, यहाँ पर आपको सभी चीज आप कर सकते हो, calendar maintain कर सकते हो, conversation maintain कर सकते हो, stages maintain कर सकते हो, funnel आप create कर सकते हो, और आप processes set कर सकते हो, data analytics कर सकते हो, सारे के सारे, so पूरे क कुछ SaaS के बारे में कुछ और भी जानना है, तो उसके लिए बेजिजग मुझे comment करके बताओ, मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलना, और अगर बात करनी है, तो मेरे calendar का link, description में है, book करो, बात करते हैं, और नया को सीखते हैं,